हेलो बच्चों वेलकम तो जी के क्लासेज आई होप आप लोग शॉष्ट होंगे मस्त होंगे तंदुर्ष्ट होंगे जैसा कि आप लोग जानते ही कि हम लोग NCRT Mathematics क्लास 11 का चैर्टर नूमबर 1 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है सेट्स आज की इस वीडियो लेक्शर में हम लोग एकसराइज 1.6 के क्वेश्चन साल्व करेंगे इसका जो कांसेप्ट था इसमें जो भी चीज़ें हमें जरूत पढ़ेंगी उसके बारे में मैंने आपको वीडियो मिल जाएगी या फिर प्लेलिस्ट में जाएए आपको वहाँ पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी ठीक है आए शुरू करते हैं पेन और पेपर हाथ में ले लिजिए और बात करते हैं क्वेश्चन नमबर 1 की कह रहा है कि इफ एकस एंड वाई आर टू सेट्स सच एकस यूनियन वाई एकोल टू 38 देन फाइंड एन एकस इंटर्सेक्षन वाई मतलब यह है कि एकस में कुछ कितने एलिमेंट है 17 वाई में कितने है 23 दोनों में मिला गे कितने है 38 तो कह रहा है कि एकस इंटर्सेक्षन वाई में कितने होंगे यह डायेट फार्मूले पर है फर्मूला क्या था? फर्मूला था N A Union B Equal to N A PLUS N B MINUS N A International B. यही तो था. इसी को हम चाहे है तो घुमा के इस वाले को उधर ले आए तो यहां पर intersection हो जाएगा और यहां पर आपका union हो जाएगा. ठीक है, ब्ह investigators देखो बैए, A की जगा पर X है B की जगा पर Y है तो same process हो जाये था N X intersection Y equal to NX plus NY minus NX union Y formula आपके पास तयार है values रख दीजिए NX की value 17 plus NY की value 23 X union Y की value 38 कितना हो जाएगा भई तेज़ शाथ 30 और 10 40 minus 38 ठीक ना आंसर कितना है भई 2 तो N X intersection Y में कितने element होंगे 2 element होंगे ठीक ना 2 element होगे question number 2 की बात करें तो कह रहा है कि if X and Y are two sets such that X union Y has 18 element X has 8 elements and Y has 15 elements how many elements does X intersection Y have तो number of element in X union Y क्या होगा 18 okay X में कितने element है भई X में 8 element है Y में कितने element है 15 element है then आप से पूछ रहा है कि बताओ भई X intersection Y में कितने element होगे same question लगा दें N X intersection Y equal to N X plus N Y minus X union Y values रख दीजिए 8 plus 15 minus 18 यह आगया 23 minus 18 equal to कितना 5 तो कितने element होगे 5 element होगे X intersection Y में ठीक है that formula based question है ठीक है इसके इन साथ लीजिए फिर्म लोग आगया बढ़ते है तो बच्चा लोग आप बात करते हैं question number 3 question number 3 में कह रहा है कि in a group आप 400 people 250 can speak Hindi and 200 can speak English how many people can speak both Hindi and English ठीक है तो कुल कितने लोग आई 400 है कौन कौन से लोगे Hindi और English बोलने वाले तो इसको आप लिखोगे N Hindi को Yes से लिखेंगे English को E से लिखेंगे तो Hindi और English कुल मिला के कितने है 400 Hindi बोलने वाले कितने है 250 English बोलने वाले कितने है 200 कहना कि Hindi and English Hindi और अंग्रेजी दोनों दोनों को मिला कर बोलने वाले कितने होंगे अच्छा एक सीज़ आप समझ लिजेगा जहां पर and का सेंस आए और and वहां पर intersection होता है जहां पर और है ना या अथवा है ना वहां पर union होता है Hindi and English इस दोनों की बात की जा रही एक साथ तो वहां पर आएगा आपका intersection यह आपको बताना है इसमें तो कुछ है नहीं है ना that formula पर कर देंगे कि भाई N H intersection E equal to हो जाएगा NH plus में NE यह N है यह तो कुछ और ही समझ लो और यह हो जाएगा union है ठीक ना NH कितना है भई 250 ओके यह N ही 200 और यह 400 तो इधर तो हो गया 450 इधर हो गया 400 आंसर आए 50 तो 50 ऐसे लोग है जो हिंदी और इंग्लिस दो न बोलते हैं यह तो हो गया आपका आंसर आ चुका है अब इसी question को मैं बेंड डियाग्राम से करता हूं कैसे करूं में बेखना ऐसी question आते हैं competitive exam में है न और वहां पर गुरू जी एक लाइन में करके आपके सामें hero बन जाते हैं और आपको लगता कि यह तो मैं जानते ही नहीं थे कहां से आ गया कुल मिला के पूछ रहा है कुल मिला के मतलब यहां से लेकर यहां तक पूरा कितने हैं 400 ठीक है कुल मिला के कितने हैं 400 वो कि नाज रखो 250 can speak Hindi 200 can speak English कर će दूढ़ों मिला के कितना बोलेंगे तो आपके दोनों मिला के मालों की के बोल रहा हैं दोनों मिला के यह जो portion है ना, यह ऐसा portion है इसमें हिंदी और इंग्लिस बोलने वाले हैं, दोनों साथ साथ बोलते हैं, यह वाला जो portion है, इसमें केवल हिंदी वाले हैं, यह वाले में केवल इंग्लिस वाले हैं, यह एक ऐसा portion है जिसमें हिंदी और इंग्लिस दोनों वाले हैं, ठीक है, ए ये वाला portion पूरा आपका कितना था 200 कहा गया 200 अगर ये पूरा 200 था उसमें ये के ना हो तो कितना होगा 200 minus k और पूरा कितना है यहां से लेकर यहां तक कुल कितने लोग है 400 सब को add कर दो 250 minus k plus k plus 200 minus k equal to कितना 400 टोटल 400 लोग है एक के तो ऐसे ही चला गया 250 and 450 कितना होगा 250 and 200 कितना होगा 450 minus k equal to 200 इस 200 को इधन लाओगे इसके को उधन ले जाओगे पुल मिला कि हो जाएगा 450 minus kितना सरी यह 400 है 400 आंसर कितना है 50 यह वही 50 है जो हिंदी और इंग्लिएस दोनों बोलते हैं तो आप बेन डिग्राम से भी कर सकते हो आप आइस से भी कर सकते हो ठीक है यह तह सिंपल क्वेश्चन था तो इसमें बेन डिग्राम से बहुजा आद आपको लॉजिक समझ में नहीं आया आग आइए, question number 4 के बात करते है, if s and t are two sets such that s has 21 elements and t has 32 elements and s intersection t has 11 elements, how many elements does s union t? बजा आगया, है ना, चलो बही करते है, s के पास कितने element है, 21, t के पास कितने element है, 32, s intersection t के पास कितने element है, 11, आप से पूछा क्या जा रहा है, यह पूछा जा रहा है, रख दें formulae पे, आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा, NAS 21, 32, 11, 42, answer, 42 इस होगा, 21 minus 11, 10, 32 plus 10, यह होगा, 42, अब इसको आप बेंड डियाग्राम से भी कर सकते थे, ठीक है, तो इस वाले question को आप बेंड डियाग्राम से करके देखिए गाया जैसे मैंने किया थे, करके दिखाओ चलो करी देता हूं ठीक है देखो यस एंटी दो सेट हैं एक सेट हो गया येस यह हो गया आपका टी ठीक है एस में 21 एलिमेंट है टी में 32 है और डोनों में 11 है ये दोनों में हो गया 11 यह आपका S है यह आपका T है यह पूरा आपका कितना है 21 है तो अगर यह पूरा 21 है तो यह कितना होगा 21-11 यानि 10 यह तो होगा यार यह पूरा आपका 21 था उसमें यह 11 हो गया तो 11 प्लस 10 कितना होना चाहिए 21 हो यह पूरा मिला कर 21 होना चाहिए ना तो इस पूरे 21 में से अगर 11 हटा दू तभी तो मुझे मिलेगा यह वाला पोर्शन यह वाला आपका 10 हो गया ऐसे ही इधर वाले को देखो यह पूरा आपका 32 है यह पूरा 32 है लेकिन मुझे सिर्फ इतने की बात करनी है इतना ही कि इस एलेवन कितना है तुनटीवन और आपसे पूशा क्या था आपसे यूनियन पूशा था यहां से लेकर यहां तक पूरा यूनियन होता है तीनों को जोड़ दो 10 प्लस 11 प्लस ट्वेंटीवन है इन तीनों को आएट करके बताना कितना आएगा 42 आएगा यार 42 थिक है तो आप इसको ब्रेन डियाग्राम से भी कर सकते हैं, ठीक है? तो यह था आपका question number 4, करते है question number 5 की कहरा कि if x and y are two sets such that x has 40 elements, x union y has 60 elements and x intersection y has 10 elements, how many elements does y have? ठीक है? यह आपसे पूछ रहा है तो x में कुल 40 element है x union y में कुल element है 60 x intersection y में element है 10 और आपसे पूछ रहा है कि y में कितने element होंगे? ठीक है न? फार्मूले पर है? कर दे? कर दीजिए n x union y equal to n x plus n y minus n x intersection y यह फार्मूले मैं आपको बता चुका हूँ अगर आप में previous वीडियो देखी हैं तो आपको यह पता होगा कैसे फार्मूला आया था? इसका मतलब क्या होता है? यह सारी चीजिए मैं बता चुका हूँ ठीक है? तो previous वीडियो ज़रूर देखें x union y कितना भई? 60 n x कितना भई? 40 n y, y हमें निकालना है, y में कितने element है यह तो पता करना है intersection में कितने है? 10 है, ठीके न? यह होगा तो 60 equal to 40 minus 10, 30 plus n y इस 30 को इधर लाओगे, simply आपको पता चल रहा होगा कि n y के value 60 minus 30 होने वाली है यानि कि 30 आपका answer आएगा, ठीक है न? simple question है, formula based, ठीक है? question number 6 में कहा रहा है कि in a group of 70 people, 37 like coffee, 52 like tea and each person likes at least one of the two drinks how many people like both coffee and tea? ठीक है न? ठीक है, कर देते हैं तो देखो भई, 70 लोग पूरे group में है, 37 like coffee, तो coffee को मैं C से लिख रहा हूँ कितने भई, 37 52 कितने हैं, 52 क्या है? चाय वाले हैं, तो चाय को टी से लिखते हैं total जो member है group में, वो 70 है, 70 ऐसे लोग है, जो coffee भी पीते होंगे, या चाय भी पीते होंगे, तो coffee या, या मतलब क्या? और, और मतलब क्या? union, tea, ये कितने हैं, 70, आपको बताना है काफी और, चाय, कितने लोग पीते हैं, ये आपको बताना है, कह रहा है कि, 52 लाइक टी, and each person likes at least one of the two drinks, कह रहा है कि, प्रतेक जितने भी people हैं, जितने भी लोग हैं, उन में से प्रतेक लोग ऐसे हैं, जो कम से कम, दोनों में से, tea या coffee में से, कम से कम दोनों में से, एक drink तो पीएंगे ही, पीएंगे, ऐसा नहीं कि कोई कुछ ना पीए, कुछ ना कुछ पीएंगे, तब आप से पूज रहा है कि, how many people like both coffee and tea, coffee and tea, मतलब, and का मतलब मैंने बताया था, intersection, फार्मूले पे हैं, लगा देते हैं, एन, coffee and tea, equal to क्या हो जाएगा, coffee, plus में, tea, minus में, coffee या, tea, यही तो, रख दो भाई, लो, 37, plus, 52, minus, 70, ठीक बात है, 9, 8, minus 70, answer आचुका है, 19, 19, लोग ऐसे होंगे, जो क्या करते हैं, coffee and tea, दोनों पीते हैं, ठीक है, तो यह था आपका question number 6, इसकी निसाट लीजिए, फिर अब लोग आगे बढ़ते हैं, तो फेरे बाद चोब बात करते हैं, question number 7 की, question number 7 में क्या कह रहा है, कि in a group of 65 people, 40 like cricket, 10 like, both cricket and tennis, how many like tennis only, and not cricket, how many like tennis, यह question है, मतलब कुल group में 65 लोग हैं, जिसमें 40 लोग ऐसे हैं, जो cricket को पसंद करते हैं, 10 लोग ऐसे हैं, जो cricket और tennis दोनों को पसंद करते हैं, तो आप से कहा रहा है, कि कितने ऐसे लोग हैं, जो टेनिस को पसंद करते हैं, या कितने और, कितने ऐसे लोग हैं, जो केवल टेनिस को पसंद करते हैं, क्रिकेट को नहीं, दो आंसर आपको देना है, चलो करते हैं, तो cricket को C से लिखेंगे, टेनिस को T से लिखेंगे, क्रिकेट को कितने लोग पसंद करते हैं, 40, होती है गुरुक में कितने लोग हैं गुरुक में तो कुल भाई 65 है टेन लोग ऐसे हैं जो दोनों पसंद करते हैं क्रिकेट एंड टेनिस दोनों को पसंद करते हैं यह आपको बताना है टेनिस वाले कितने यह तो बताना है साथ में केवल टेनिस वाले कितने यह भी आपको ब तो आपको क्रिकेट वाले नीच यह क्यों टेनीश वाले चाहिए देखो कैसे पहले तो आप निकाल लो यह तो इसके लिए आप क्या बोलोगे C union T equal to कितना N C plus में N T minus में N C intersection T C union T कितने भाई 65 है 40 plus यह तो आपको निकालना ही है यह 10 तो 65 equal to 40 minus 10 30 plus N T यहां से अगर आप Tennis की बात करोगे तो 65 minus 30 35 लोग ऐसे होंगे जो Tennis को पसंद करते हैं लेकिन यह केवल Tennis वाले नहीं है इसमें cricket वाले भी होंगे अब केवल Tennis वालों को निकालना है तो क्या करेंगे देखो यहां से Only Tennis जो Tennis वाले है इन में से जो दोनों पसंद करते होंगो हटा दो अंसर आ जाएगा तो टैनिस वाले कितने है, 35 जो टैनिस को पसंद करते है। इनसे क्रिकट वाले भी है। अब यह कैसे किया, इसकाwind diagram बनाओगा न? तो आप फट से समझ जाओगे, देखो, ध्यान से देखो, यह बना रहा हूँ band diagram, यह cricket है, यह cricket वाले है, ये टेनिस वाले है, ये दोनों वाले है, ये दोनों वाले है, आप से क्या पूछा है, आप से उसने पूछा है only tennis, तो only tennis के लिए क्या करोगे, ये पूरा का पूरा tennis वाला है, ये पूरा का पूरा tennis वाला है, इसमें से अगर only tennis की बात कर रहा है, तो केवल इतने की बात कर रह इस वाले को हटा दो इस वाले को इस पूरे में से anti minus क्या कर देंगे इस वाले को हटा दो portion को भाई इस पूरे tennis वाले में से इस वाले को अगर मैं हटा दूँगा तो मुझे क्या मिलेगा मुझे वो answer मिल जाएगा जो मैं चाहता हूँ क्या चाहता हूँ कि केवल tennis वाले, तो केवल tennis वाले यही तो हैं, यही तो हैं, इसको निकालने लिए क्या करेंगे, इस पूरे में से हम क्या करेंगे, इस intersection जो दोनों में हैं उसको हटा देंगे, आपसर आ जाएगा, ठीक है, चलिए, अब बात करते हैं, question number 8 की, question number 8 में कर रह जिसमें 50 लोग French बोलते हैं, 20 लोग ऐसे हैं जो Spanish बोलते हैं, 10 लोग ऐसे हैं जो दोनों बोलते हैं, और कहरा कि ऐसे कितने लोग हैं जो कम से कम इन दोनों लेंगवज में से कम से कम एक language बोलते ही बोलते हो, दोनों लेंगवज में से कम से कम एक language बोलते हो, ठीक है, तो एंड, फ्रेंच and Spanish मिला के कुल कितने बोलते है, तेन लोग, आपको बताना है कि कम से कम इन दोनों लेंग्वजेज में से कम से कम एक लेंग्वज तो बोलने वाले होई, मतलब खुल मिला के यह आपसे पूछ रहा है, दो ही लेंग्वज है, तो भाई बोलने वाला, या तो बोलेगा या तो Spanish बोलेगा यह निकालना है आपको, निकाल दीजिए, क्या करेंगे, देखो, यह तो फार्मूले पर आ गया ना, एन एफ, एन एस, इंटर्सेक्शन, तो एन एफ पचास, एन एस, ट्वेंटी, माइनस ट्यां, सत्तर, कितना आगया भई, 60, 60 लोग ऐसे होंगे जो कम से कम, इन दोनों में से कम से कम, एक लेंगज तो बोलते ही बोलते हों, ठीक है, तो यह था आपका question number 8, I hope आप समझ गया होंगे, कोई भी doubt है, कोई भी keyword है, तो comment करके पूछे, बाकी वीडियो कैसा लगा, यह भी comment कीजिए, और like कीजिए, share कीजिए अपने दोस्तों को, अगर आप चैनल पर नहीं है, तो subscribe कीजिए, वेल आइकन को पेश कीजिए, आल पर क्लिक कीजिए, ताकि इसे वीडियो आपको मिलते रहें, ठीक है, मिलते हैं नेस्ट वीडियो लेक्ष्टर में, अपना ख्याल रखें, सुस्त रहें, मस्त रहें, और पढ़ते रहें